हेलो दोस्तों एंड स्वागत है आप सभी का मेरे एक ब्रांड न्यू ट्यूटोरियल वीडियो के ऊपर। भाई आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम लोग कैसे natural vision evolved NVE graphics mod को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने gta 5 के अंदर। तो आइए गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ उसके रिक्वायरमेंट्स की। भाई पीसी के स्पेसिफिकेशन भी बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि हमको चाहिए क्या gta 5 के। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको पीसी के स्पेसिफिकेशंस बताता हूँ। अगर आपको NVE स्मूथली रन करना है तो आपके भाई पीसी के अंदर एटलीस्ट मैं कहूँगा फोर जी बी का ग्राफिक कार्ड रहना चाहिए भाई एटलीस्ट, जबकि आप रिकॉर्डिंग करके खेलना चाहते हो तो ऐसा कुछ करके खेलना चाहते हो, एटलीस्ट फोर जी बी का ग्राफिक कार्ड मैं आपको रिकमेंड करूँगा। आपका processor I think six core से ऊपर होना चाहिए, आपके पास RAM होना चाहिए एटलीस्ट सिक्स जी बी या उससे ऊपर का आपके पास RAM होना चाहिए, तो आपका NVE अच्छे से चलेगा। मतलब कि एकदम हाई ग्राफिक पे तो भाई थोड़ा रिस्क रहेगा, पर चलेगा तो चलेगा सही, ठीक है। और आज की जो अभी मैं आपको बताता हूँ अपने GTA के लिए आपको रिक्वायरमेंट्स क्या-क्या चाहिए, ठीक है। तो GTA के लिए जो आपको रिक्वायरमेंट्स चाहिए वो है आपको खाली एक latest version of GTA 5 चाहिए, जो कि है one point zero point three zero nine five point zero, जो कि है latest version of GTA 5। आपको वही चीज़ चाहिए। और आपकी उस गेम के अंदर सबसे पहले तो भाई mods फोल्डर क्रिएटेड रहना चाहिए, स्क्रिप्ट हुक इंस्टॉल्ड होना चाहिए और Open IV आपका इंस्टॉल्ड होना चाहिए। अगर आपने ये सभी चीज़ें नहीं किया, डोंट वरी, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इजीली Open IV install कर सकते हो, स्क्रिप्ट्स फोल्डर बना सकते हो और भाई स्क्रिप्ट हुक को इंस्टॉल कर सकते हो और भाई mods फोल्डर भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए गाइस सबसे पहले शुरू करते हैं कि हम लोग NaturalVision Evolved को हम लोग डाउनलोड कहाँ से करें और कैसे करें, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे अपने ब्राउज़र के ऊपर जाएंगे, आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं, आपके ऊपर है। तो हम लोग को सर्च करना है razed mods, ठीक है। razed mods जैसे ही आप सर्च करोगे आपको सिंपली यहाँ पे इसकी वेबसाइट के ऊपर जाना है, ठीक है। इसकी वेबसाइट की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको सिंपली उसकी वेबसाइट के ऊपर जाना है और यहाँ पे आके गाइस हमको gta 5 के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस हमको क्या करना है, यहाँ पे NaturalVision Evolved आपको दिखा है, ये देखो जो पुरानी सी गाड़ी है या टोर्नेडो, उसके ऊपर यहाँ पे व्यू करके लिखा है, उसके ऊपर हमको क्लिक करना है। उसके बाद हमको डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। अभी डाउनलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ पे इस साइट पे आ जाएंगे जिसमें हमको कर रहा है कि ये nine point thirteen G B की फ़ाइल है। तो हमको यहाँ पे इसके ऊपर सीधा क्लिक करना है डाउनलोड फाइल के ऊपर, और जिससे अपना ये जो फाइल है वो डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। अभी नाइन जी बी का mod है इसलिए मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है।
तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं इसके इंस्टॉलेशन के लिए। तो सबसे पहले गाइज मैं रन करूँगा अपना Open IV. Open IV को रन करेंगे हम लोग विंडोज़ के ऊपर। जब तक ये चालू होता है इसको मैं साइड पे रखता हूँ और एक साइड पे मैं ओपन करता हूँ अपना NVE, जहाँ पे मैंने इसको डाउनलोड किया है। तो ये रहा गाइज NVE। अगर मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ बताऊँ तो ये है एट पॉइंट फिफ्टी जी बी का पड़ा मेरे को NVE। और मेरा जो गेम है वो एपिक गेम्स का gta 5 है लेटेस्ट वर्जन का। बट अगर आपके पास स्टीम का gta 5 है उसमें भी वर्क करेगा, अगर आपके पास रॉकस्टार गेम्स का gta 5 उसमें भी वर्क करेगा, और अगर आपके पास भाई कोई दूसरा वर्जन का gta 5 है लेटेस्ट वाला उसमें भी वर्क करेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हम लोग इस जिप फाइल को ओपन करते हैं और जिसके अंदर गाइस हमको सभी फाइल प्रोवाइडेड है। अब हमको क्या करना है, सबसे पहले हमको Open IV के अंदर एडिट मोड को ऑन करना है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास mods फोल्डर है, मेन्यू वगैरह सब कुछ मैंने डाला हुआ, बट मेरे पास ये दो चीज़ें नहीं है, तो हमें ये सभी चीज़ें इंस्टॉल करके रखनी है। अगर आपको वेरीफाई करना है कि ये तीन चीज़ें मैंने इंस्टॉल करके रखी है या नहीं, आपको सिंपली टूल्स के ऊपर जाना है और यहाँ से जाना है हमको ASI manager के ऊपर, ठीक है, जिससे आपको ये सभी सभी फाइल दिख जाएगी। अगर इसमें से कोई भी फाइल अनइंस्टॉल्ड है तो आपको सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना है, जिससे सब कुछ आपको Open IV सेट हो जाएगा। अभी हम लोग एडिट मोड को ऑन कर दिया है हमने। अभी सबसे पहले हमको क्या करेंगे, NaturalVision इंस्टॉलर का जो पार्ट वन OIV file है उसको सिंपली क्लिक एंड ड्रैग करके अपने gta 5 की यहाँ पे OIV के ऊपर ले आना है। और यहाँ से देखो इसने अपना एक्सट्रैक्शन प्रोसेस शुरू कर दिया है। भाई ऑब्वियसली भाई बड़ी फाइल है तो ऑब्वियसली टाइम लेगा। तो मैं विनरार से ही सब कुछ करता हूँ क्योंकि वो एकदम ईजी रहता है और कोई दिक्कत नहीं रहता। मैं हर एक मेरा जो mod इंस्टॉलर, आप जितना भी mod वीडियो देखोगे मेरा, उसमें मैंने विनरार से ही सब कुछ किया है, क्योंकि मेरा मोस्टली काम विनरार से हो जाता है और कुछ नाटक नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो NaturalVision Evolved का पार्ट वन इंस्टॉलेशन यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है। हमको सिंपली क्या करना है, इंस्टॉल करके आना है mods फोल्डर के अंदर और इंस्टॉल कर लेना है। और जब तक ये इंस्टॉल होता है तब तक हमको भाई वेट करना है। अभी डिपेंड ऑन your PC, भाई मेरे पीसी में ये एटलीस्ट पाँच मिनट तो लेता है इंस्टॉल होने में। मेरा मिड रेंज का पीसी है और वही मैं आपको बता दूं मेरे पीसी के सिस्टम रिक्वायरमेंट्स क्या है। तो मेरा जो प्रोसेसर है वो है AMD Ryzen five two six double zero X, six core twelve threads processor है। उसके बाद मेरा ग्राफिक कार्ड है Nvidia GeForce GTX sixteen sixty super, ठीक है, सिक्स जी बी का ग्राफिक कार्ड है। उसके बाद मेरा जो RAM है वो है सिक्सटीन जी बी का RAM है मेरे पास। और इतनी तीन चीज़ें NaturalVision Evolved को रन करने के लिए एकदम ही इनफ है हाई graphics के ऊपर। मेरा मिड रेंज का पीसी है और उसमें भी एकदम बढ़िया तरीके से वर्क करेगा, ठीक है। तो ये इंस्टॉल होता है, उसके बाद गाइज मैं आपको मिलता हूँ। ओके गाइज, तो हमारे यहाँ पे पार्ट वन हो चुका है सक्सेसफुली इंस्टॉल। पाँच मिनट लगे इसको इंस्टॉल होने में, बट ये सक्सेसफुली हो चुका है। अभी हम लोग पार्ट टू की OIV को यहाँ पे क्लिक एंड ड्रैग करेंगे और इसको करेंगे सीधा इंस्टॉल, ठीक है। तो अभी ये भी भाई एक्सट्रैक्ट हो रहा है, तो इसको भी हम लोग एक्सट्रैक्ट होने देते हैं and let us wait and watch.
ओके, तो फाइनली एक्सट्रैक्ट हो चुका है and let's go and install the part two in the mods folder. हम इसको इंस्टॉल पर रख देना और पार्ट टू जो है वो एकदम फटाफट इंस्टॉल हो जाता है, इसको इतना देर नहीं लगता। तो पार्ट टू में अपने को इतना दिक्कत नहीं है। I think ये दो या तीन मिनट लेता है इंस्टॉल होने में, तो दिक्कत नहीं है, ठीक है। ओके गाइस, तो हमारे यहाँ पे पार्ट टू भी इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम लोग बात करते हैं ऑप्शनल की, और ऑप्शनल में गाइस मैं हर एक चीज़ आज इंस्टॉल करके देखने वाला हूँ and we are going to see कि भाई क्या होने वाला है, ठीक है। We are going to install every optional available, तो ठीक है। सबसे पहले परफॉर्मेंस बूस्ट, ऑब्वियसली भाई परफॉर्मेंस बूस्ट हमको चाहिए भाई, हमको अपने ग्राफिक कार्ड को like you know fry by वगैरह नहीं करना ज़्यादा गर्म करके, ठीक है। इतना याद रखना भाई, जितना ग्राफिक कार्ड के ऊपर आप लोड रखोगे उतना भाई आपका ग्राफिक कार्ड हीट अप होगा, और जितना ज़्यादा आपका ग्राफिक कार्ड हीट अप होगा उतनी उसकी लाइफ कम होगी। मेंटेन योर स्टफ, ठीक है। आपके टेम्परेचर्स को मेंटेन करके रखो तो दैट विल बी इनफ. जब आप खाली गेम प्ले कर रहे हो तो आपको भाई इतने ज़्यादा ग्राफिक रखने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो आप एक टाइम पे रख सकते हो, नहीं तो भाई ग्राफिक कार्ड आपका फ्राई हो जाएगा, इतना <laughs> ध्यान रखना, ठीक है। टोस्ट हो जाएगा, सॉरी फ्राई तो नहीं होगा, टोस्ट कुछ भी कह सकते हैं। ओके, तो हमने यहाँ पे परफॉर्मेंस बूस्ट तो हमने डाल दिया mods फोल्डर के अंदर। अगर आपको इसको अनइंस्टॉल करना है तो इसका अनइंस्टॉल भी यहाँ पे प्रोवाइडेड है। उसके बाद हम लोग जाएंगे मोशन ब्लर के ऊपर भी। मेरे को जो मोशन ब्लर चाहिए थर्ड पर्सन मोशन ब्लर चाहिए, क्योंकि मैं फर्स्ट पर्सन में इतना जाने वाला हूँ नहीं, ठीक है। तो हम लोग इसको मोशन ब्लर को इंस्टॉल करेंगे। इस सभी ऑप्शनल्स को इंस्टॉल करने में इतना देर नहीं लगता। हाँ, कुछ कुछ ऑप्शनल्स है जैसे कि वाइट लाइट हो गया वगैरह हो गया, उसको इंस्टॉल करने में देर लगता है, ठीक है। अभी हम लोग ये जैसे ही एडवांस मोशन ब्लर इंस्टॉल हो जाएगा, हो गया है यहाँ पे, उसके बाद हम लोग ब्राइटर इमरजेंसी लाइट्स, जो अपनी पुलिस वाली इमरजेंसी लाइट्स होती है वो, तो यहाँ पे इसको परफॉर्मेंस बूस्ट के साथ हम लोग इंस्टॉल करेंगे, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। हम लोग इसको यहाँ पे इसको इंस्टॉल करते हैं इन दी mods फोल्डर, ठीक है। बैक जाएंगे वापस से यहाँ से और हमको रोड टेक्सचर्स इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो इस फाइल को मैं ओपन करके ही रख रहा हूँ क्योंकि साथ ही डायरेक्ट डायरेक्ट इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ से हम लोग पैरालॉक्स और पेमेंट ओवरहॉल को भी इंस्टॉल करेंगे। ये थोड़ी बड़ी फाइल है, आई थिंक मेरे को लग रहा है two hundred and thirty two M B का फाइल लग रहा है या दो जी बी का इतना लग रहा है फाइल, इसीलिए ये इतना टाइम ले रहा है एक्सट्रैक्ट होने में। तो जैसे ही एक्सट्रैक्ट होता है इसका भी ओ आई वी फाइल ओपन हो जाएगा और हम इसको भी इंस्टॉल कर देंगे इन दी mods फोल्डर, ठीक है। तो अभी ये कंप्लीशन स्टेज में आ चुका है एंड ये हो गया, ठीक है। हमें इसको इंस्टॉल, ये देखो कहाँ कहाँ पे ये सभी रोड्स वगैरह इंस्टॉल करें, आपको यहाँ पे लोकेशंस दिख रहा है। हम इसको कर लेना है mods फोल्डर के अंदर इंस्टॉल। ऑब्वियसली बड़ी फाइल है, थोड़ा टाइम लगेगा। उसके बाद हम लोग ओपन करेंगे वॉल्यूमेट्रिक क्लाउड्स, ठीक है। वॉल्यूमेट्रिक क्लाउड्स में हम लोग यहाँ पे जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा हम लोग वॉल्यूमेट्रिक क्लाउड्स के ऊपर आके बढ़ेंगे, ठीक है। हमको एवरी स्टेप्स का उन्होंने अनइंस्टॉल भी प्रोवाइड किया गया है, जिससे अगर हमको लाइक कोई चीज़ दिक्कत दे रही है तो हम लोग एकदम इजी तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। अनइंस्टॉल अनइंस्टॉल सब कुछ एकदम ईजी तरीके से कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना कि अगर आप ऑप्शनल्स इंस्टॉल कर रहे हो NVE के अंदर तो आपको सबसे पहले ऑप्शनल्स को हटाना है, उसके बाद आप पूरा ग्राफिक मोड को हटाइएगा, ठीक है। ये मैं रिकमेंड करता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम अभी इंस्टॉल करेंगे वॉल्यूमेट्रिक क्लाउड्स, और इसमें हमको गाइस यहाँ पे ये बंदा जो है वो क्लियरली कह रहा है कि ओनली क्लाउडी वेदर पे वर्क करेगा, ठीक है। तो आप उसका ध्यान देना। mods फोल्डर के हम लोग इसको इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद हम हाई क्वालिटी रिफ्लेक्शंस को इंस्टॉल करेंगे। भाई यहाँ पे लिखा हुआ है, मेंशन किया हुआ कि ये हैवी दिक्कत देगा हमको, तो भाई ध्यान देना, पर मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। हाई क्वालिटी रिफ्लेक्शंस को हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। और यहाँ पे देखो, you must have your in game reflection quality on ultra, ठीक है। अपना इन गेम का जो सेटिंग है रिफ्लेक्शन क्वालिटी का वो आपका अल्ट्रा पे रहना चाहिए, और इसको गेम फोल्डर में इंस्टॉल करना, और कोई दिक्कत नहीं है, अनइंस्टॉल भी हो जाएगा। यहाँ पे देखो उसका अनइंस्टॉल भी प्रोवाइडेड है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हम लोग हाई क्वालिटी वेपन डिकल्स के ऊपर जाएंगे। आपके वेपन की जो स्किन वगैरह होती है gta 5 के अंदर वो थोड़ी अच्छी दिखेगी, ठीक है। तो हमें इसको भी इंस्टॉल करना है। देखो ऐसे भी वेपन का टेक्सचर इंप्रूव करता है इन दी mods फोल्डर, ठीक है। छोटी छोटी फाइल्स है, ज़्यादा देखो one forty one M B का फाइल है तो कोई दिक्कत नहीं है। बैक जाएंगे, एक्स्ट्रा वेजिटेशन को हम लोग करेंगे इंस्टॉल। उसके बाद तो हम लोग एक्स्ट्रा वेजिटेशन का ओ आई वी यहाँ पे लेके आ जाएंगे और इसको हम लोग कर लेंगे इंस्टॉल, ठीक है। ये सभी देखो वेजिटे ये वेजिटेशन ऐड करेगा, मतलब कि bushes, flower, other types of, मतलब कि ट्री हो गया वगैरह, ये सब कुछ ये करेगा, ठीक है। तो इसको हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद वॉल्यूमेट्रिक हेडलाइट्स, ये भी जो फाइल है ना गाइज, ये गेम्स में ही इंस्टॉल होगी, ये mods फोल्डर में नहीं होगी। वॉल्यूमेट्रिक हेडलाइट्स जो है वो, वो कोई दिक्कत नहीं है भाई, इसका भी अनइंस्टॉल प्रोवाइडेड किया हुआ है। तो हम लोग वॉल्यूमेट्रिक हेडलाइट्स को भी इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पे इंस्टॉल इन गेम्स फोल्डर, और ये खाली one thirty six M B का, I think thirteen M B का है ये खाली, आई थिंक सो भाई कन्वर्जन, ठीक है। हमने इसको भी कर लेना है इंस्टॉल। हाइड वेपन रेक्टाइल और एंड डैमेज ओवरले, अगर आपको लाइक ये करना है, अगर आपको लाइक वेपन का जो क्रॉसर होता है आपको नहीं चाहिए तो आप ये वाला इंस्टॉल करो। अगर आपको क्रॉसर चाहिए तो आप ये वाला इंस्टॉल मत करो। नाइट विजन स्वैप की अगर आपको चाहिए तो ही करो भाई, मैं रिकमेंड नहीं करता ये दो चीज़ें इंस्टॉल करना। वाइट स्ट्रीट लाइट्स मैं रिकमेंड ज़रूर करूँगा, तो इसको हम लोग करेंगे इंस्टॉल, ठीक है। यहाँ पे एक बार क्लिक करना पड़ेगा हमको, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग इसको इंस्टॉल करेंगे इन दी mods फोल्डर। ये अपने वाइट स्ट्रीट लाइट है, इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद गाइज अगर आपको सीज़न पैक चाहिए, ठीक है, लाइक ऑटम सीज़न पैक वगैरह चाहिए तो आप ले सकते हो। हेलोइन पैक चाहिए तो आप हेलोइन कर सकते हो। क्रिसमस वाला अगर आप शूट कर रहे हो कुछ वीडियो तो क्रिसमस के लिए आप कर सकते हो, अभी आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। डार्कर नाइट्स मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, नॉर्दर्न नाइट्स भी मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। ये जो नॉर्दर्न नाइट्स मतलब कि लाइक आपके रात है और वहाँ आपके स्काई के ऊपर जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ना, वो ये नॉर्दर्न लाइट्स है, तो मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा। अभी हम लोग इंस्टॉल करेंगे एक गाड़ी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टोयोटा सुप्रा में करना चाहूँगा इसको, इस तो इसको हम लोग इसको इंस्टॉल कर देते हैं इन दी mods फोल्डर। इसका जो स्पॉन कोड है सुप्रा जी आर ट्वेंटी वन, ओके, हम लोग इसको mods फोल्डर में इंस्टॉल कर देंगे। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ दी Game Config, और आप चाहो तो NaturalVision Evolved वाला Game Config भी आप इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि ये लेटेस्ट वर्जन का Game Config ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका ओ आई भी हम लोग क्लिक एंड ड्रॉप कर देंगे in our G T A five mods folder, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ होगा यहाँ पे कि one point zero point three zero nine five के लिए ये Game Config अवेलेबल है, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे NaturalVision Evolved hundred percent install हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, मैंने रीशेड वगैरह इंस्टॉल नहीं किया क्योंकि फॉर सम रीज़न मेरे को फ़िलहाल रीशेड नहीं चाहिए gta 5 के अंदर, और भाई मेरे को सच में नहीं चाहिए gta 5 के अंदर रीशेड, तो फ़िलहाल I don't require it, क्योंकि मैं अपनी जो रीशेड की जो सेटिंग्स होती है वो सभी मैं मोस्टली अपने एनवीडिया गेम फिल्टर से ही कर लेता हूँ, तो मेरे को रीशेड की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आपको रीशेड इंस्टॉल करना है तो आपको सिंपली क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ कि आपको अपनी gta 5 की डायरेक्टरी ओपन करनी है, ठीक है। ये मेरी gta 5 की डायरेक्टरी है जिसके अंदर NaturalVision Evolved इंस्टॉल है, और एक साइड पे मैं ओपन करूँगा अपना, ठीक है, अपना क्या कहते हैं इसको, NaturalVision Evolved की फ़ाइल, ठीक है। ये इसको मैं ओपन करूँगा, इसको मैं क्लोज़ कर दूँगा, ठीक है। हम लोग फिर यहाँ से रीशेड शेडर्स के फोल्डर को ओपन करेंगे और हमको सिंपली ये सभी फाइल्स जो है वो क्लिक एंड ड्रैग करके यहाँ पे ले आनी है अपनी gta 5 की डायरेक्टरी के अंदर। तो यहाँ पे गाइज अपना NaturalVision Evolved जो है वो रीशेड शेडर्स वगैरह सबके साथ इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम लोग जाएंगे अपनी गेम को रन करेंगे and we are going to see कि अपना जो NaturalVision Evolved है वो हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहा है या नहीं। ओके गाइस, तो अभी हम लोग आ चुके हैं NaturalVision Evolved के अंदर। भाई आप देख सकते हो भाई क्या ही गेम बन चुका है, ठीक है। और भाई लास्ट वर्जन के साथ बहुत लोगों को कंसर्न थी कि मेन्यू mod वर्क करेगा या नहीं, but menu mod is successfully working with the new version of NaturalVision Evolved, ठीक है। हम लोग यहाँ पे टाइम वगैरह, टाइम तो ओके, टाइम ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। नौ बीस बजे है सुबह के। और ऑब्जेक्ट्स, अरे अपना वेदर मैं चेक कर लेता हूँ। क्लाउडी वेदर हम लोग देखें, क्लाउडी वेदर में हमको क्लाउड वगैरह दिख रहा है या नहीं। वॉल्यूमेट्रिक क्लाउड आई थिंक मेरे को आ अभी आया, अभी आया, अभी आया, अभी। ओ भाई भाई सभी mod डालने के बाद ना भाई एफ पी एस की तो बैंड बज गई है भाई, बहुत खंदी बैंड बज गई है भाई। मेरे मिड रेंज पीसी में अगर मेरी रिकॉर्डिंग के साथ थोड़ी बहुत एफ पी एस से बैंड बज रही है तो आप खाली देखो कि अगर आपका थोड़ा लो एंड पीसी हो तो भाई क्या होगा सीन, ठीक है। तो हर एक ऑप्शनल इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है आपको, जो जो ऑप्शनल नेसेसरी है आप वही ऑप्शनल इंस्टॉल करो। बाकी तो गेम एकदम बढ़िया दिख रहा है भाई, मोशन ब्लर के साथ एकदम हैवी दिख रहा है। और डिटेलिंग अगर हम देखें तो भाई डिटेलिंग तो ऑब्वियसली NaturalVision Evolved नौ जी बी का ग्राफिक mod है, तो डिटेलिंग तो बहुत ही हैवी होने वाली है। अ, अपनी गाड़ी चेक कर लेते हैं, अपनी जो सुप्रा है वो, तो आई थिंक सुप्रा, जी आर ट्वेंटी, क्योंकि हमारे एक सब्सक्राइबर भाई बोल रहे थे कि जैसे ही वो सुपरा स्पॉन करते हैं उनका गेम क्रैश होता है, पर भाई यहाँ पे मेरा नहीं हो रहा। तो मैं आपको कहना चाहूँगा जिनका गेम क्रैश हुआ था, आप Game Config चेंज करके देखो, ऐसा कुछ करके चेंज करके देखो, क्योंकि आपके सामने ही मैंने सब कुछ इंस्टॉल किया है और मेरा गेम क्रैश नहीं हो रहा है। तो I think आप Game Config अगर आप चेंज करोगे तो I think आपका वर्क करना शुरू कर जाएगा। भाई देखो भाई क्या ही लग रहा है, एकदम सेक्सी mod लग रहा है भाई ये। ये भाई NATURAL VISION EVOLVED की बात ही कुछ अलग है, क्योंकि नेचुरल रियलिस्टिक कलर्स हमको मिलता है इस गेम के अंदर। और टू बी ऑनेस्ट भाई बहुत ही नेचुरली सब कुछ दिख रहा है। भाई फाइव एम के लिए पेड mod है ना, इसलिए भाई दिक्कत हो रहा है। अगर ये फाइव एम के लिए भी फ्री हो जाए ना भाई, अपना फाइव एम भी एकदम चकाचक दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है। हम लोग इस गाड़ी को कलर कर देते हैं, ठीक है। थोड़ा भाई घूमते हैं इस गाड़ी को लेके भाई, क्योंकि सुपरा लेके घूम रहे हैं भाई, ऐसी वैसी गाड़ी है वे थोड़े लेके घूम रहे हैं। ऑरेंज करते हैं, ठीक है भाई, बढ़िया लग रहा है। तो ये देखो जैसे कि आप देख सकते हो, हमने NATURAL VISION EVOLVED को बहुत ही बढ़िया तरीके से इंस्टॉल किया विथ ऑल द ऑप्शनल्स, ठीक है। रीशेड वीशेड भी अपना चल रहा है, मैं रीशेड भी आपको दिखाता हूँ। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि रीशेड को रन करने के लिए gta 5 के लिए अभी आपको विंडोज़ 7 वाला कंपेबिलिटी करने की ज़रूरत नहीं है, रीशेड ऐसे भी वर्क कर जाएगा, ठीक है। मैं आपको रीशेड दबाता हूँ, आपको इंसर्ट दबाना है रीशेड को चालू करने के लिए। तो ये रहा गाइस, देखो ये फॉर सम रीज़न इन्होंने पता नहीं कि इतने साइड पे ऐड करके रखा है, बट देखो मेरा रीशेड में हर एक चीज़ यहाँ पे रनिंग है, ठीक है। जैसे कि मैं देख सकता हूँ, मैं इसको डिसेबल किया, एनेबल किया, डिसेबल किया, एनेबल किया। आपको जो चीज़ एनेबल डिसेबल करना है आप उसके तरीके से कर सकते हो, ठीक है। और आप वापस से इंसर्ट दबाओगे तो आपका ये सिस्टम चला जाएगा, ठीक है। तो एकदम बढ़िया है। मैं आपको कुछ वेदर्स ऑप्शंस करके दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे कि अपन करते हैं स्नो वगैरह तो नहीं करेंगे, अपन करते हैं न्यूट्रल वेदर। तो न्यूट्रल वेदर तो अपना सनी जैसा ही दिखता है। क्लियरिंग की अगर हम बात करें तो थोड़ी बहुत सी बारिश गिरेगी। और ये देखो स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे रेन ड्रॉप्स गिर रहे हैं, वो रीशेड का कमाल है। थंडर की अगर हम बात करें तो गाइस देख सकते हो थंडर ग्राफिक में भाई मेरा एफ पी एस की दिक्कत, ओ हो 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 भाई थंडर में मेरे एफ पी एस की दिक्कत तो भाई बैंड बज रही है मेरे एफ पी एस की। उसके बाद अगर हम बात करें रेन की तो रेन समझे ओवरकास्ट अच्छा है वेदर, ठीक है, overcast is a nice weather. Foggy की हम बात करें तो फॉगी वेदर भी बढ़िया है, थोड़ा ब्राइट ज़्यादा है foggy weather, but to be honest अच्छा वेदर है। स्मॉग की बात करें ठीक है, क्लाउडी की बात, क्लाउडी तो मैंने आपको दिखा दिया, बहुत सारे क्लाउड्स आ जाते हैं वॉल्यूमेट्रिक क्वांटिटी में। देखो ऊपर देखो आप वॉल्यूमेट्रिक क्वांटिटी में क्लाउड्स आ गए देखो भाई। और अगर हम बात करें अबाउट दी क्लियर तो अपना तो क्लियर वेदर क्लियर ही है, और देखो क्लाउड चले गए अपने जैसे ही क्लियर वेदर किया वैसे। तो this is how you install the NATURAL VISION EVOLVED भाई, बहुत ही बढ़िया है। और अगर मैं आपको रॉकस्टार एडिटर का दिखाऊं तो रॉकस्टार एडिटर का भी वर्क करेगा। बहुत लोग बोल रहे थे कि उनका रॉकस्टार एडिटर वर्क नहीं कर रहा NATURAL VISION EVOLVED के साथ, तो हम लोग यहाँ पे रॉकस्टार एडिटर की रिकॉर्डिंग भी मैंने चालू कर दी है। और जैसे ही हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे भाई मैं घूम घूम करूँगा, ये I think इतना रिकॉर्डिंग इनफ है रॉकस्टार एडिटर के लिए। तो हम लोग यहाँ पे ऐसे रुक जाते हैं जिससे मेरा थंबनेल का भी सेट हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे एडिटर में सेव सेव कर दिया है फाइल मेरा, ओके। तो मैं यहाँ से थोड़ा आगे जाके मैं अपना रॉकस्टार एडिटर को लॉन्च करूँगा, ठीक है, ओके बढ़िया। तो हम लोग जाएंगे सीधा रॉकस्टार एडिटर के अंदर।
और अपनी क्लिप को करेंगे हम लोग लोड, ठीक है। आई थिंक दिक्कत तो नहीं होगी किसी चीज़ की, आई थिंक बफरिंग की दिक्कत लोगों को लग रही होगी, बाकी भाई स्मूथ चल रहा है। ये देखो मैं थोड़ा एंगल वगैरह भी आपको चेंज करके दिखाऊंगा जिससे भाई आपको आइडिया आ जाए। देखो यहाँ पे मैं फ्री कैमरा करके मैं घूम रहा हूँ रॉकस्टार एडिटर के अंदर और मेरे को ये एकदम बढ़िया तरीके से करने दे रहा है सब कुछ, ठीक है। तो इसी बहाने चलो भाई थंबनेल ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं एच दबाऊँगा जिससे मेरा हुड चला जाएगा और मैं यहाँ से सीधा, आ, थोड़ा मोशन ब्लर ज़्यादा है तो मैं इसको क्या क्लिप को थोड़ा सा प्ले करूँगा और पॉज कर दूँगा थोड़ा। आ, नहीं ये एंगल बराबर नहीं है। तो as you can see right here कि मेरा यहाँ पे जो है वो रॉकस्टार एडिटर भी एकदम बढ़िया तरीके से चल रहा है, ठीक है। आई थिंक ये एंगल एकदम बढ़िया है तो मैं इस एंगल में फ़ोटो ले लेता हूँ भाई बढ़िया वाला, ठीक है। तो गाइज़ अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आया हो make sure you hit the like button. अभी कभी भाई लाइक बटन को हिट करो इस वीडियो को, जिससे भाई ये वीडियो और लोगों की तरफ पहुँचे जिनको NATURAL VISION EVOLVED की ज़रूरत है। और भाई एंजॉय करे भाई ये graphics mod बढ़िया वाला। तो इसी के साथ गाइज हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। तब तक stay safe, keep gaming and keep supporting the channel.